यहां बुई शौशेंग के चोट पे दवाई लगाता है शौशेंग कहती है तर्द हो रहा है बुई उसे प्यार से फूपता है और कहता है जब तुम्हें पता था इससे तुम्हें दर्द होगा जिसमें तुम्हें दर्द से तर्द लगता है फिर भी तुम्हें एम्परोस क नहीं पहुचा सकता था मैडम शूजन दिखती बेवकूफ है बट वो चैंग की कोई पैलिस था वो समझदार है कि कब पीछे हटना है अगर तुम बीच में नहीं आती तो वो कैंडल स्टैंड को तूसरी जगे फिक दीती शाशेंग सोचते वह कहती है क्या तुम मेरा मजाक वो हमेशा से उड़ाते आ रही हो मुझे पैलस में जाय हो जादा टाइम भी नहीं हुआ मुझे क्या पता तुम जैसे लोग कैसे सोचते हो वह कहता है अगली बार तुम्हें बीच में पढ़ने की कोई बीज़रत नहीं किसी भी बात को लेकर शाशेंग कहती है कहना क्या च प्रेट कीज़रत नहीं पर तुम कहा थे जब मैंडम श्यूसन और की पैज़रती कर रही थी तुम्हीं क्या लगता है तुम्हारा क्या तुम जैसी स्ट्रॉंग बॉसन को मेरी के बाते के ज़ुर्त नहीं तब ही बाहर से और आवास आती है हम मैं 15 साल का था तब मैंने कुनलू माउंटेन में सी की तरह बादलों को देखा जो वहां तेर रहे थे वह बहुत ट्रू और प्योर थे उसे मैंने अपने दिल में बस बसा लिया अब जैसे तुम मुझे इस तरह से देखती हो जब हम हुआ काउंटे में थे मुझे पसंद है त तबी कोई कहता है मैं अपना दिल किसी को भी असानी से नहीं देता बट अगर मैंने अपना दिल एक बार किसी को दे दिया फिर मैं पीछे कभी नहीं मुरता बट अगर तुम मुझे अपना दिल उस तरह से नहीं दे सकती जैसा मैंने दिया मैं उसे वापस लेकर ही उसने तो उस चारे को लेकर कोईन बनवाने तक पहुच गई अंकल कहता है मैंने उसके एजन को खरीद दिया है जब सही वक्त आएगा हम सभी कोईन के कम दाम में खरीद देंगे इससे तुम अपनी वेल्थ बना पाऊगी उससे तुम और आसानी से पैसे कर्च कर सकती हो तर्ड प्रिंसेस कहती है नकली सिक्के बनाना देश द्रो के समान है आपको डरनी लगता क्या अंकल कहता है अगर इस मैटर में कोई फसेगा तो सिर्फ साउचन के पास ही माईन है सारा एज़ाम यौंग प्रिंस शानन के पास जाएगा मैडम शूजन ने उसे करने को मना कर दिया था हमारा सिर्फ एक ही क्राइम होगा वो भी सिर्फ नकली सिक्कों को यूज करना थर्ड प्रिंसेस हसते होई क्याती है अंकल आप तो इस्ताद निक्ते दोनों वहाँ हसते हैं और एक दूसरे को टोस करते हैं अंकल कहता है बट तुम सेफ रहना तुम्हें पता है ना तुमारी मदर और थर्ड ब्रदर कैसे हैं इस्पैशली यौर मदर वो तो नफरत करती हैं उन लोगों से जो दोका देते हैं बट अगर ऐसा होता तुम शो आफ मत करना अगर ये मैटर लीक हो गया तो हमें मैजिस्टी पनिश करेंगे इससे यू क्लैन खत्रे में होगा थर्ड प्रिंसेस कहती है अंकल आप चिंता ना करें अगर वो पकवास जगे चैंकुई पैलिस नहीं होता तो जिसने हमेशा केरफूर रहना सीखा होता तो मैं कभी भी इतना बड़ा रिस्क नहीं लेती ताकि मैं रास्ते खोजती नहीं क्योंकि मैं फिर उससे पैसे बना सकूँ अंकल कहता है हमें बस सेफ रहना है थर्ड प्रिंसेस अवाज लगाती है वाइन खतम हो गई है कोई उससे अंदर लेकर आओ तब है मिस्टर ट्यान आता है और कहता है दियर गेस्ट ये हमारी रैस्टर की नई वाइन है इसका नाम ब्लूमिंग बैल्स है क्या आप इसे टेस्ट करना चाहेंगे अंकल कहता है अंदर आओ तो इसे blooming belt कहते हैं जैसा तुमने कहा ये वाकर में बहुत अच्छा name है चलो हम इसे try करते हैं इसका मतलब तो ये you clan और भी पैसे वाला बन जाएगा third princess कहती है तो क्या हुआ हम पैसे वाले होंगे warming boy मेरी तरह अंदा है पूरे capital में सिर्फ वो पत्तमीज ही लड़कियों से पसंद आई second sister ने सब कुछ सहने के लिए मुझे कहा बट जब भी मैं उसे हर रोज देखती हूँ मेरा तो खोन खौल दी जाता है बहतर होगा कि वो मुझे कभी भी अकेले में ना ही मिले नहीं तो मैं उसे बताऊंगी कि imperial family के साथ रहना कितना मुझकिल है वो drink करती है